हलो फ्रेंड आज के सेसन में हम लोग क्रिस्टालोगाफी के बारे में दोस्तों डिसकसन करेंगे क्रिस्टालोगाफी में क्या-क्या लोग फॉलो किया जाता है जनरली आपको पांच लोग को यहाँ पे फॉलो करना पड़ेगा दोस्तों बहुत यासान सा टोपिक है तो पहला लो क्या है दोस्तो आपका low of consistency of interfacial angle दूसरा लो क्या है दोस्तो low of rational indices तीसरा लो low of axial ratio चोथा लो क्या है दोस्तो low of crystallographic axis and fifth लो क्या है दोस्तो consistency symmetry तो यहाँ पे आपको 5 लो को follow करना होगा दोस्तो पहला लो क्या है low of consistency of interfacial angle low of consistency of interfacial facial angle दोस्तो दुनिया में आपको कोई भी एक variety of crystal मिल रहा है दोस्तो एक area पे आपने quaj आपको मिल गया suppose okay quaj आपको मिल गया इस quaj crystal का दोस्तो आपको interfacial angle श्टडी करना है दोस्तो okay इस quaj crystal का दोस्तो आपको एक interfacial angle study करना है और दूसरा एक दुनिया में कहीं पे भी quaj आपको मिल रहा है okay यह suppose आपका एक quaj crystal मिल गया दोस्तो quaj extra gonal crystal है okay दूसरा एक crystal अब दूसरे quarch का, दुनिया में जितने भी quarch होंगे दोस्तों, इनके बीच में जो इंटरफेस के बीच में जो angle है दोस्तों, वह always constant ही रहेंगे तो इसको क्या बोला जाता है consistency of interfacial angle क्योंकि दुनिया में हर एक same variety के crystal का दोस्तो में भी उसका size बड़ा हो सकता है छोटा हो सकता है लेकिन दोस्तो उनका जो interfacial angle है दोस्तो वो same ही रहेंगे तो interfacial angle क्या रहेंगे दोस्तो आपको same ही देखने को मिलेंगे कोई भी यहाँ पर आगर आप जिर्कॉन मिंडल ले रहे हो दोस्तो ओके यहाँ पर आप क्या ले रहे हो कि जिर्कॉन मिंडल ओके जिर्कॉन कौन सा system दोस्तो टेट्रागॉनल ओके यह एक छोटा सा जिर्कॉन और दूसरा है कोई भी जिर्कॉन बहुत बड़ा अगर क्रिस्टाल आप देख रहे हो ओके जो कि टेट्रागॉनल सिस्टम में आपको देखने को मिल रहा है तो दोस्तो क्या होगा कि आपको यहाँ पर जिर्कॉन का जो भी interfacial angle रहेगा ओ दोस्तो दूसरा जिर्कॉन में भ दोस्तो जो interfacial angle होते हैं दोस्तो सेम ही रहेंगे क्योंकि उनका दोस्तो atomic arrangement से ही decide हो जाता है कि यह मिन्डल क्या बनेगा इसका अगर interfacial angle इतना हो रहा है तो यह क्या बनेगा इसका अगर interfacial angle दूसरा हो रहा है तो यह दूसरा crystal बनेगा दोस्तो तो इसको हम क्या बोलेंगे दोस्तो low of consistency in superficial angle. दुनिया में हर, मतलब की एक variety मिंडल का दोस्तो, quarch का तो एक quarch में जितना होगा, दुनिया में सब quarch में उतना ही interfacial angle रहेगा. जिर्कन में जैसा है, दुनिया के दूसरे भी जिर्कन में उतना ही interfacial angle आपको देखने को मिलेगा दोस्तो. उसके बाद हमारा लो ओफ लो ओफ रेशनल इंडाइसेस रेशनल इंडाइसेस दोस्तो यह क्या है एक मिन्डाल पर दोस्तो एक मिन्डाल है यहाँ पर डिफेरेंट डिफेरेंट आपको फेस देखने को मिलेंगे ओके इन फेस का दोस्तो indices होगा दोस्तो ओके इन face का दोस्तो indices होगा दुनिया में सभी मतलब की अगर आपको quartz मिल रहा है quartz का सभी face का miller indices निकाल देना यहाँ पे face A में जो रहेगा दोस्तो face B में face C में जितना रहेगा दूसरा भी quartz ले आना दोस्तो उसका भी अगर miller indices अगर study करेंगे दोस्तो same ही आपको देखने को मिलेगे तो दुनिया में जितने भी quartz मिलेंगे उनका face का indices दोस्तो equal ही आपको देखने को मिलेगा ओके तो उसके बाद हम यहाँ पे पढ़ेंगे दोस्तो low of axial ratio low of low of axial ratio axial ratio दोस्तो क्या है कि हर एक crystal में दोस्तो A होता है B होता है और C होता है ओके अगर आपको A by B निकलना है और B by C निकलना है और C by A भी निकलना है दोस्तो एक quartz यह है दोस्तो इसका अगर axial ratio आप निकाल रहे हो और दूसरा भी एक quartz का A x x y was ratio यह साँ दूसरा अगर A y 2 निकाल रहे हो क्योंकि इनने दोस्तों अगर यह नहीं नहीं निकल रहे है क्योंकि इसका जितना unit length करेंग दूसे से इस आपको unit length में cut होता हुआ नजर आएगा दूस्तों तो अगर axial ratio दोस्तों दुनिया में सभी equal mineral का दोस्तों same ही रहता है और उसके बाद low of crystallographic axis low of crystallographic axis दोस्तों कोई भी crystal में आप देख सकते हैं दोस्तों जो 3 axis आपको देखने को मिलेंगे hexagonal होगा तो 4 axis दोस्तों उनका जो direction होता है दोस्तों पुरा constant रहता है front to back आपको a1 देखने को मिलेगा ok a axis उसको बोलते हैं दोस्तों और left to right उसको हम b axis बोलते है top to bottom जो axis होता है उसको हम c axis बोलते हैं दोस्तों ok यही है ok सभी crystal का दोस्तों front वाला axis क्या होता है left to right वाला एक्सिस होता है b एक्सिस और top to bottom वाला एक्सिस होता है हमारा c एक्सिस उसके बाद most important जो low होता है दोस्तो low of consistency in symmetry okay low of consistency consistency in symmetry symmetry क्या है दोस्तो हर कोई भी mineral बे suppose आप समाझ लो कि यह आप cubic system के उपर आप study कर रहे हो cubic system में plane of symmetry कितना रहेगा दोस्तो holohedral form में plane of symmetry कितना रहेगा दोस्तो 23 okay plane of symmetry total 9 रहेगा total number of symmetry दोस्तो total holohedral form में दोस्तो 23 दुनिया में कोई भी holohedral form हो सकते galena का दोस्तो अगर ले जाओ cubic system में crystallize करता है दुनिया में हर कोई मतलब कि holohedral form का दोस्तो 23 मिलेगा plane of symmetry यहाँ पे 9 ही आपको देखने को मिलेगा axis of symmetry आपको 13 ही देखने को मिलेगा और center of symmetry आपको 1 ही देखने को मिलेगा दोस्तो अगर आप tetragonal system के उपर study कर रहे हो तो tetragonal system में total symmetry कितना होता है दोस्तो holohedral form 5 और 1 11 total number of symmetry आपको देखने को मिलेगा कहाँ पे दोस्तो tetragonal system में दुनिया में किसी भी tetragonal system आप hexagonal में देख सकते हो holohedral form में तो दोस्तो यह जो होता है अगर cubic आपको देखने को मिल रहा है cubic system में आपको देखने को मिल रहा है तो 23 symmetrical element अगर आपको tetragonal system में देखने को मिल रहा है गonal system आपको 11 number of symmetry आपको hexagonal system में देखने को मिल रहा है तो आपको 15 number of symmetry यह दोस्तो constant ही रहेगे holohedral form